साथियों नमस्कार, आज हम जानेंगे ssc GD जो वैकेंसी आई है उसका फॉर्म आप कैसे फिल करें। तो उसके लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें, वीडियो को स्किप ना करें जिससे आपको पूरा नॉलेज मिल पाए। सबसे पहला काम तो हम यहाँ पे वेबसाइट डालते हैं S S C dot N I C dot in. जब हम इस वेबसाइट को इनपुट करके इंटर करते हैं तो हमारे सामने एसएससी की साइट खुल जाती है। दूसरा मैं एक बात और बता दूं आपको, अभी साइट में थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है, कुछ लोगों को दिक्कतें आ रही हैं फॉर्म भरने में। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है एसएससी का फॉर्म फिलअप करने में तो इसके लिए आप परेशान ना हो। आपको क्या करना है, जैसे ही आप यहाँ पे साइट इनपुट करते हैं, इनपुट करने के बाद अगर खुलने में प्रॉब्लम हो रही है या किसी और चीज में प्रॉब्लम हो रही है तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक काम करना है, यहाँ जो क्रॉस की बटन होगी क्लोज की, आपको उस पर अगेन ऐसे क्लिक कर देना है। एक बार क्रॉस करके क्लिक कर देना है, फिर आपके सामने ये अगेन सही से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, एसएससी का जैसे आपने पहले फॉर्म कोई भर रखा है तब तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन डालना है। अगर आपने रजिस्ट्रेशन आपने पहले रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप न्यू न्यू यूजर पे क्लिक कर लें और यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन कर लें और रजिस्ट्रेशन करके उसके बाद आप जो है फॉर्म भरें। अगर आपको रजिस्ट्रेशन में कोई प्रॉब्लम है तो आप उसके लिए परेशान ना हो। रजिस्ट्रेशन का वीडियो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप देख सकेंगे कि किस तरह से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो जैसे ऑलरेडी मैंने रजिस्ट्रेशन कर रखा है, अब यहाँ पे हम आपको बताएंगे किस तरह से आप फॉर्म को फिल करें। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे यूजर नेम पे अपना यूजर नेम लिखें। यूजर नेम का मतलब आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे आप लिखें और रजिस्ट्रेशन नंबर के बाद आपको पासवर्ड देना होगा। तो मैं रजिस्ट्रेशन नंबर को यहाँ पे इनपुट करता हूं। ये मैंने रजिस्ट्रेशन नंबर इनपुट कर दिया। रजिस्ट्रेशन नंबर के बाद यहाँ पे बात आती है पासवर्ड की। तो पासवर्ड आपने जैसा डाल रखा है ठीक वैसा ही पासवर्ड यहाँ पे इनपुट करें। पासवर्ड में कोई करेक्शन ना करें। अगर आप पासवर्ड भूल गए हैं तो आप पासवर्ड फॉरगेट कर सकते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो फॉरगेट करने में तो कमेंट करें, मैं उस पर भी आपको वीडियो दूंगा तो जिससे आपकी मदद हो पाएगी। तो मैंने यहाँ पे जैसे ही लॉगिन किया तो आप देखें तो यहाँ पे हमारे सामने इस तरीके से एक मैसेज बॉक्स आ गया। पूरा का पूरा एसएससी का जितना भी नोटिफिकेशन, वैकेंसीज या सारा डिटेल है वो इस लिस्ट में आपको मिल जाएगा। अब हमें क्या करना है, हमें जानना है सबसे पहले अप्लाई करना है। तो देखिए हमारी जो वैकेंसी है कांस्टेबल जीडी, जीडी का है, फिर उसके बाद सीएपीएसएस का है, फिर एसएसएफ का है। तो आप इसमें से कौन सा चाहे जो मतलब फिलअप तो आपको सारे करने होंगे, लेकिन अब आपको इसमें फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको क्या करना है, अप्लाई ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आप देख ले यहाँ पे आपका सारा डिटेल इस एरिया पर दिखने लगेगा जो आपने रजिस्ट्रेशन में डाला है। और आप सोच रहे होंगे कि मैंने यहाँ पे ब्लर कर रखा है, तो मैं आपको बता दूं किसी का डिटेल शो ऑफ नहीं करना चाहिए, इसलिए मैंने इसको ब्लर कर रखा है।
अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे आपको फिलअप करना सिखाते हैं कैसे फिलअप करें। तो यहाँ पे लिखा whether you are ex serviceman, अगर आपने पहले कोई जॉब कर रखा है तब तो आप यस करें, नहीं तो आप नो करें और नो करके फिर आप आगे बढ़ जाएं। फिर उसके बाद यहाँ पे एज में अगर आप छूट चाहते हैं तो आप इसको नो करें। फिर उसके बाद अगर आपने एनसीसी कर रखा है तब आप नो करें। अब उसके बाद फिर यहाँ पे दूसरा आता है एग्जाम सेंटर आपको कौन कौन सा चाहिए। तो जैसे ही आप इस पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एग्जाम सेंटर, जैसे आपका पहला एग्जाम सेंटर जो आप लेना चाहते हैं, जैसे प्रयागराज लेना चाहते हैं तो प्रयागराज कर दिया। दूसरा यहाँ पे हमें मान लीजिए जो भी सेंटर आपको चाहिए वो सेंटर का नाम यहाँ पे सेलेक्ट कर लें। अब हमने सेंटर का नाम यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और सेंटर का नाम सेलेक्ट करने के बाद medium of computer based examination, computer based examination आप जो देना चाहते हैं वो कैसे चाहते हैं, हिंदी में या इंग्लिश में, तो वो आप यहाँ पे लैंग्वेज चुन लें। सॉरी सेम चुनना है, दोनों पे वेरीफाई करना होता है। फिर आप किस राज्य के निवासी हैं वो राज्य यहाँ पे चुने। राज्य का पहला अक्षर जैसे ही आप फिलअप करते हैं तो यहाँ पे आपको उस राज्य का नाम आ जाता है, राज्य का नाम सेलेक्ट कर लें। फिर उसके बाद डोमेसियल ऑफ डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट आप अपना डिस्ट्रिक्ट डालें। जैसे ही यहाँ पे आपने राज्य सेलेक्ट किया, राज्य सेलेक्ट करने के बाद आप आगे आएंगे तो यहाँ पे आपके जिले का नाम आपको देना होगा। तो इस एरिया में आपके डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे दिखने लगेगा। तो कभी-कभी साइट की वजह से प्रॉब्लम होती है तो थोड़ा सा वेट कर लें। ये देखें डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लें। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद फिर उसके बाद यहाँ पे सेम कंफर्म करना है आपको डिस्ट्रिक्ट। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद फिर आता है 21, ये जो ऑप्शन है इसको हमें नो करना है। नो करने के बाद फिर हम नीचे की तरफ, और ये ध्यान दीजिए अगर आप दूसरे स्टेट से जो है, है तो आपको इसे यस करना है। अगर वहां से आपने पढ़ाई कर रखी है या आप वहां के हैं तो आप इसको यस करें, नहीं तो नो करें। फिर उसके बाद आता है कि आप वैकेंसी में कौन किसको वरीयता देना चाहते हैं। तो यहाँ पे जब पोस्ट डिटेल पे पहले क्लिक कर लें, ध्यान से पोस्ट डिटेल पे आप क्लिक कर लें तो यहाँ पे सब पोस्ट के नाम लिखे हुए हैं। जैसे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ का ए है, cisf का बी है, crpf का सी है, एसएसबी का डी है, itbp का ई है, asamrifle का asamrifle का एफ है, तो और एसएसएफ का एच है। तो यहाँ पे आप जिस कोड को वरीयता देना चाहते हैं, जिस फॉर्म को, उसको आप यहाँ पे भरें। तो इसकी आप फोटो खींच लें या कॉपी में आप लिख लें, जिससे आपको पूरा डिटेल पता चल पाए, आपको ये क्लियर रहे कि आप क्या कौन किसको वरीयता देने वाले हैं। तो हमने मान लीजिए इसकी फोटो ले ली। इसकी फोटो लेने के बाद अब हम आगे जो है प्रोसेस करेंगे कि किस तरीके से कौन सा जो है वैकेंसी हम फिल करें जिसको हम वरीयता देने वाले हैं।
अब हमने यहाँ पे कोड फिल कर लिया, फिर उसके बाद अगेन हमें सेम कोड वही फिल करना है नीचे की तरफ वेरीफाई के लिए। तो हमने यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लिया और सेलेक्ट करके हमने वेरीफाई कर दिया। वेरीफाई करके फिर अब हम आते हैं यहाँ पे हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, आपकी जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है वो आप यहाँ पे फिल करें। तो जैसे अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है, पीजी कर रखा है, जो भी आपने कर रखा है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लें। तो हम यहाँ पे, और दूसरा डिटेल्स ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, तो जैसा कि आपकी जो वैकेंसी है उसमें सिर्फ हाई स्कूल का ही डिटेल चाहिए, तो यहाँ पे टेंथ स्टैंडर्ड करें। अगर आपने हाई स्कूल, मान लीजिए आपने टेंथ नहीं पढ़ा है, कभी-कभी क्या होता है कि उससे रिलेटेड आपने कोई पढ़ाई कर रखी है, जैसे मान लीजिए मदरसा से पढ़ाई कर रखी है, संस्कृत से पढ़ाई कर रखी है, तब ऐसे में आपको इक्विवेलेंट डालना है और नहीं तो आप टेंथ ही डालें यहाँ पे। फिर उसके बाद यहाँ पे पास है तो पास्ट को सेलेक्ट करें। फिर उसके बाद आप पास्ट को सेलेक्ट करने के बाद फिर स्टेट, अब ये चीजें एक्टिव हो जाएंगी, थोड़ा सा वेट करेंगे, कभी-कभी साइट की वजह से प्रॉब्लम हो जाता है। तो यहाँ पे आप पास्ट को सेलेक्ट करें और पास्ट को सेलेक्ट करने के बाद फिर आगे डिटेल फिल करना होगा। अब यहाँ पे जैसे ही आपने पास्ट किया, पास्ट करने के बाद आपका यहाँ पे जो आपने हाई स्कूल में रजिस्ट्रेशन टाइम पे फिलअप किया है ऑलरेडी फिल हो जाएगा, रोल नंबर वगैरह। फिर आपको यहाँ पे आपका जो परसेंटेज है वो आपको फिल करना है। फिल करने के बाद फिर उसके बाद आपका अगर सीजीपीए में रिजल्ट था तो सीजीपीए कर दे। फिर क्या आप यहाँ पे देख लें, do you want to make your personal information available of crossing job opportunity in terms of D, ये देख, इसको देख लीजिए अपने अकॉर्डिंग। यहाँ पे पार, यहाँ पे देख लीजिए पारा 19 देख लीजिए तो आपको पता चल जाएगा पारा 19 कौन सा है, ये है। स्टेट के अकॉर्डिंग अगर कोई वैकेंसी आती है तो वहां से आप ये इसको भर सकते हैं। तो पारा 6.1, तो आप पारा 19 देख लेंगे तो आपको डिटेल पता चल जाएगा। तो हम इसको नो कर देते हैं क्योंकि हमको अपनी डिटेल शेयर नहीं करनी है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपका सारा डिटेल फिलअप है। फिर अब हम बात करते हैं यहाँ पे फोटो अपलोड करने की। तो यहाँ पे आप कह रहा है upload a photograph without special cap, या कैप नहीं लगा सकते हैं, और साथ साथ कोई स्पेशल स्टिक, कोई भी स्टिकर वगैरह उस पे फोटो पे नहीं होनी चाहिए, सिंपल सादी फोटो होनी चाहिए, ये जरूर ध्यान दें। कुछ लोग सेल्फी फोटो लगा देते हैं ऐसी, तो ये सारी फोटोज नहीं चलेंगी। अब यहाँ चूज फोटो पे आते हैं और फोटो की साइज भी आप देख लें कितनी होनी चाहिए, 3.5 सेंटीमीटर एंड 4.5 सेंटीमीटर। इसकी हाइट और सारी चीजों को आप सेट कर लें। सेट करने के बाद अब जहां पे फोटो है उस फोटो को आप सेलेक्ट कर लें। फोटो अपलोड हो गई।
ठीक ऐसे ही सिग्नेचर को भी हमें अपलोड करना है। तो सिग्नेचर ये है, अगर मान लीजिए सिग्नेचर आपको लग रहा है कि इसमें कम या ज्यादा है तो इसको आप ओपन विथ करके पेंट पे कर लीजिए और पेंट पे करके आप इसको जो है फोटो सिग्नेचर को क्रॉप कर लीजिए। तो मैं यहाँ से सिग्नेचर को थोड़ा सा क्रॉप कर लेता हूँ और फिर ये क्रॉप करके इसको फिर से अगेन मैंने सेव कर लिया और फिर सेव करने के बाद हम ये सिग्नेचर को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो कहता है सिग्नेचर 10 से 20 के बी चाहिए, तो हमारा सिग्नेचर कितने के बी का है, माउस रोकेंगे तो पता चल जाएगा। आइए इसी में जान लें कि सिग्नेचर के साइज को भी कैसे एडजस्ट करें। पेंट में आप इसको ओपन कर लें, बहुत ही आसानी से मैं बता दूंगा। और फिर उसके बाद ये ये जो ऑप्शन है रीसाइज का, रीसाइज पे क्लिक करें और ये जो 100% है इस 100% को आप कम कर दें, इसको कर देते हैं हम लगभग 50% और ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद सेव कर लें और सेव करके आप देखें तो आपका जो सिग्नेचर है वो कितने साइज का हो गया, लिख के आ गया वन इलेवन पॉइंट फाइव। अब इसको जैसे ही ओपन करेंगे सिग्नेचर ऐड हो गया। फिर यहाँ पे कह रहा है कि आपका फोटोग्राफ इस तारीख के आ, बाद का तो नहीं है, तो यहाँ पे कहते हैं whether the photograph has been taken on after, इस तारीख के बाद का, तो कहते हैं नो कि हमारा, सॉरी यस, कि हमारा फोटो जो है इसके बाद का ही है, पहले का नहीं है। तो अगर इसके पहले का है तो नो कर दे, तो नो पे ये फोटो को एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो हमने यस कर दिया। यस करने के बाद फिर हम नीचे की तरफ आते हैं, फिर I agree करते हैं और फिर यहाँ पे कैप्चा फिल करते हैं, जो कैप्चा आपके सामने दिया हुआ है। इस कैप्चा को फिल करके आप प्रीव्यू कर लीजिए और प्रीव्यू करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपका फॉर्म सही भरा है या नहीं। तो थोड़ा सा वेट करेंगे, प्रीव्यू आपके सामने खुल रहा है, थोड़ा सा वेट कर लें। ऊपर से नीचे आप वैसे भी चेक कर सकते हैं कि फॉर्म सही भरा है या नहीं। अब जैसे ही हम प्रीव्यू पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने प्रीव्यू का देखिए ऐसा विंडो आ जाएगा। यहाँ पे आपका पूरा का पूरा फॉर्म दिख रहा होगा। इस तरीके से आप देख लें, यहाँ पे पूरा फॉर्म आपका फिलअप है। अगर सारी चीजें सही है देन क्लिक सबमिट. आप सबमिट पे क्लिक करके ओके करें और आपका फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे फी पे करना होगा। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, आपका फॉर्म पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है और बहुत ही आसानी के साथ आपका फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। आप इसका ओके कर दें और प्रिंट निकाल लें। पहले हम प्रिंट पे क्लिक करके फिर यहाँ ओके कर देते हैं और अब हमारा फॉर्म कंप्लीट हो चुका है। हमें एक्स्ट्रा कोई काम करने की जरूरत नहीं। अब हमारा फॉर्म वेरीफाई होने के लिए तैयार हो गया है। 24 घंटे 48 घंटे में ये वेरीफाई हो जाता है। इसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो बहुत ही आसानी के साथ आप ssc GD, जो asamrifle की वैकेंसी आई है उसको आप फिल कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल पाए। दोस्तों thank you so much video को अंत तक देखने के लिए।